Pramod Krishnam के सीताराम केसरी वाले बयान के बाद अब सियासत शुरू हो गई है। दिल्ली में bjp प्रवक्ता gaurav bhatia ने congress पर हमला किया। उनका आरोप है कि congress पार्टी का चरित्र है कि गांधी परिवार के अलावा किसी की कोई इज्जत नहीं है।
congress पार्टी का यह चरित्र है कि गांधी परिवार के अलावा किसी और नेता की वहां पे कोई इज्जत नहीं है। और हम सब जानते हैं, पूर्व में आदरणीय प्रधानमंत्री रहे पीवी नरसिम्हा राव जी का भी कोई सम्मान congress पार्टी में नहीं हुआ। उनको भी अगर सम्मानित किया, भारत रत्न दिया, तो वो श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने दिया। और आपने सीताराम केसरी जी की बात करी, उनके साथ भी जो किया गया वो निंदनीय है। वो congress पार्टी और खासकर गांधी परिवार का जो चरित्र है घृणापूर्ण, वो दर्शाता है। और किस तरह से उनको congress के हेडक्वार्टर से उठा के बाहर फेंका गया था, ये एक बड़ा संदेश है तमाम जो congress के लीडर्स हैं उनको कि अगर गांधी परिवार के सामने घुटने नहीं टेकोगे, जी हजूरी नहीं करोगे, तो तुम्हें भी ऐसे ही congress पार्टी से उठा के बाहर फेंक दिया जाएगा।
तो congress में सीताराम केसरी का घनघोर अपमान हुआ। bjp प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने congress पर निशाना साधा और सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा है कि किसके इशारे पर हुआ सीताराम केसरी का घनघोर अपमान, क्या था अपमान का 10 जनपद कनेक्शन, सच्चाई जानकर पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, congress ने पिछड़ों का अपमान किया है, ये राकेश त्रिपाठी ने लिखा है।
और सीताराम केसरी को लेकर दिए गए बयान के बाद pramod krishnam congress के निशाने पर आ गए हैं। congress प्रवक्ता अंशु अवस्थी ने pramod krishnam पर पलटवार किया है।
संत राजनीति के लिए इतना लोलुप हो जाए तो इससे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण कुछ नहीं हो सकता। अब आचार्य प्रमोद कृष्णम जी जब congress पार्टी छोड़ चुके हैं, congress पार्टी ने उन्हें निकाल दिया, उसके बाद उनसे आलोचना के अलावा और आखिर क्या सुना जा सकता है? क्या सीताराम केसरी जी के बारे में जो उन्होंने टिप्पणी की तो उसके बाद ही उन्होंने congress पार्टी ज्वाइन की थी, तो ये बातें उनको तब नजर नहीं आई। सच्चाई ये है कि जो भी congress पार्टी छोड़ के जाता है वो आलोचना करता है।
congress नेता प्रमोद कृष्णम ने, माफ कीजिएगा, प्रमोद तिवारी की तरफ से प्रमोद कृष्णम के आरोपों को बेबुनियाद बताया गया है। आपको सुनवाते हैं।
देखिए, मैं बहुत दृढ़ता के साथ, बहुत ही स्पष्टता के साथ कहना चाहता हूं कि ये गलत, बेबुनियाद और आजकल चूंकि congress छोड़ के गए हैं इसलिए इस तरह की बातें किसी को नहीं करनी चाहिए। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि congress विधानमंडल दल के नेता के रूप में जब वर्किंग कमेटी हो रही थी, मैं AICC में मौजूद था। ऐसी किसी तरह की कोई घटना नहीं हुई।